हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। देखिए, हम लोग सुबह गए थे मॉर्निंग वॉक पे, तो मैंने सोचा चलो आप लोगों को दिखा दें। तो फ्रेंड, आपको देख के लग रहा होगा हम कहाँ गए हैं। तो फ्रेंड हाँ, हम लोग गए थे संगम। और फ्रेंड, ये सेकंड टाइम का है, यानी उसी के पहले का है। वो ये सेकंड टाइम का था और वो सुबह का था फ्रेंड। तो देखिए, हम लोग गए थे, बगल में ही है स्टेडियम, तो वहाँ गए हुए थे। तो यहाँ सारे बच्चे खेलते हैं और थोड़ा सा एक्सरसाइज के लिए भी है। और फ्रेंड देखिए, ये ऐसे चक्के टाइप के हैं, जैसे गांव में चारा मशीन नहीं होती है वैसे ही होती है, जैसे इससे शोल्डर मजबूत होते हैं। तो फ्रेंड, मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा सा यहाँ का व्यू दिखाएं। और वहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो सामने बनी हुई है फर्श टाइप की, यहाँ पे स्केटिंग होती है, बच्चे यहाँ पे आते हैं सीखने के लिए। और फिर इसके बाद फ्रेंड देखिए, पूरा यहाँ पे अभी इसको हो गया जनवरी से ही लगा हुआ है। तो फ्रेंड देखिए, ऐसे हम चलाते हैं इसको, आ, मतलब थोड़ा सा बाहर जाके एक्सरसाइज वगैरह कर लो तो शरीर भी थोड़ा सही रहती है, फिटनेस भी ज़रूरी है। तो इसके लिए, क्योंकि मैं एक हाथ से कैमरा पकड़ी हूँ और सही से बन नहीं रहा था, आ, साथ में थे छोटे-छोटे बच्चे थे। और फ्रेंड फिर देखिए, मैं घर आ गई हूँ। तो आज है गुरुवार और गुरुवार को मैंने व्रत रखा है, यानी व्रत करती हूँ गुरुवार को। तो फ्रेंड देखिए, मैं यहाँ पे पीले फूल ली हूँ और ये चने की दाल है, ये दीपक रखा हुआ है अखंड ज्योत में, और ये है गुड़ है, मुनक्के हैं, घी है, और ये बृहस्पतिवार की किताब है, ये कपूर है, अगरबत्ती है। ये सब फ्रेंड पूजे में करेंगे, इससे पूजा करेंगे। कहते हैं फ्रेंड, जो भी मन्नत मांगो वो पूरी हो जाती है। तो फ्रेंड आप लोग ये कमेंट मत करना कि आपने क्या मन्नत मांगी है दी, मन्नत नहीं, मगर हाँ मन की शांति के लिए मैं पूजा करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, तो इसके लिए मैं गुरुवार का व्रत रखती हूँ और बहुत पहले से रखती आ रही हूँ, शादी के पहले से ही भी। तो फ्रेंड देखिए, अभी इसमें घी जमा हुआ, अभी इसको हम गरम कर लेंगे। और ये लड्डू साथ में फ्रेंड लड्डू, क्योंकि आज मतलब इसका लास्ट डे है, यानी इसका उद्यापन करके फिर अगले गुरुवार से फिर रखेंगे। तो फ्रेंड देखिए, और फिर यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हम करते हैं पूजा, क्योंकि मैं मंदिर में नहीं कर सकती हूँ। मंदिर खड़ा हुआ है, यानी वो टांगने वाला मंदिर है जो लकड़ी का बन के आता है, तो वो मंदिर में आप खड़े खड़े पूजा कैसे कर सकते हैं, क्योंकि कम से कम एक घंटा पूजे में लगना है, क्योंकि मुझे किताब भी पढ़नी है, कथा भी बोलनी है, आरती भी। तो फ्रेंड देखिए, मैंने पूरा, और फ्रेंड हाँ, ये गुरु भगवान की फ़ोटो है और उसके जस्ट बगल में ये पीतल के लोटे में मैंने कलश बनाया हुआ है। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं यहाँ पे कलश जला रही हूँ और।
क्योंकि पूजा स्टार्टिंग करने के पहले कलश जलाते हैं। तो फ्रेंड मैं तो ऐसे ही पूजा करती हूँ, आप लोग कैसे करते हैं बताना ज़रूर, क्योंकि सबके यहाँ का अलग अलग तरीका होता पूजा करने का। अब फ्रेंड इसके बाद ये फूल से हम भगवान को धुल रहे हैं और क्योंकि हाथ से नहीं धुलते हैं हमारे इधर, फूल हो या फिर जैसे कि आम के पत्ते का, उसी से शुभ माना जाता है, ऐसा बोलते हैं। फिर उसके बाद फ्रेंड देखिए मैं यहाँ पे टीका कर रही हूँ, वो भी चंदन का। तो ये भी पीले कलर का है, यानी येलो कलर का। और फ्रेंड आज मैंने जो कपड़े पहने हैं वो भी येलो कलर की कुर्ती पहनी है, ऊपर से दुपट्टा डाली हुई हूँ। तो फ्रेंड देखिए फिर उसके बाद मैं यहाँ पे घी और गुड़ लगाती हूँ, वो भी भगवान के लगता है। और फिर उसके बाद कलश में लगाऊंगी। मतलब एक एक करके ऐसे पूजा करते हैं, पूजा की यही विधान है। क्योंकि जैसे मैं करती हूँ, ज़रूरी नहीं कि आप लोग भी वैसा करते हो, सब लोग अलग अलग करते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड थोड़ा सा मैं इसको पीछे कर रही थी, अब ये मैं यहाँ पे पीले फूल चढ़ा रही हूँ फ्रेंड। हाँ फ्रेंड मैं आ, मतलब फूल मंगाने के लिए गई थी और ज़्यादा फूल, तो फूल आए नहीं थे, ऐसे ही बगल में लगे हुए थे, तो इसको हमने तोड़ लिया था क्योंकि हार भी नहीं मिल पाया था आज, क्योंकि मंदिर यहाँ का टूट गया है। पहलवान बाबा का मंदिर था, वहीं पे फूल लगते थे, वो भी टूट गए हैं। तो अब मैं यहाँ पे एक कटोरी में प्रसाद निकाल रही हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ली हूँ चने की दाल, फिर गुड़ ली हूँ और मुनक्का ली हूँ, फिर एक लड्डू ले रही हूँ। अब इसमें भगवान जी का भोग लगाएंगे, यानी बृहस्पति भगवान जी का भोग लगाएंगे। हाँ फ्रेंड आप लोग सोच रहे होंगे ये तो केले की जड़ में पूजा किया जाता है, तो फ्रेंड ऐसा नहीं है कि आप केले के पास में ही बैठ के करो, क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा थी बाहर में केले के पास कैसे बैठ सकती थी, इसके लिए मैं पूजा यहाँ कर ली हूँ। बाकी इसके पहले मैंने केले की जड़ का भी पूजा किया है, उसमें भी सब कुछ मैंने चढ़ाया है, उसका वीडियो मैं नहीं बना पाई। और फ्रेंड इसके बाद देखो मैंने मतलब भोग भी लगा दिया है और मेरा कलश भी जल रहा है। फिर उसके बाद मैं अगरबत्ती लगाऊंगी फ्रेंड, क्योंकि मतलब वो तो कलश की दीपक हो गया और अगरबत्ती भी लगाते हैं, कलश पे लगाएंगे और अलग से एक और अगरबत्ती मतलब अलग से भी लगाएंगे। फिर उसके बाद फ्रेंड, तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे मैं माचिस से मतलब अगरबत्ती जलाने जा रही हूँ। और क्योंकि कहते हैं ना भगवान को खुशबू से, ऐसे बोला जाता है कि भगवान को खुशबू से प्रसन्न किया जाता है, उनके तक पहुंचती है। बल्कि ऐसा कुछ नहीं मानते हैं, मगर सब लोग ऐसा बोलते हैं, दादी और नानी से मैंने भी सुना हुआ है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैं अगरबत्ती लगा रही हूँ, यानी उनका दीपक कर रही हूँ। और फ्रेंड देखिए उसके सामने एक जस्ट और मैंने दीपक बना के रखा है, तो मैं उसको भी बताती हूँ वो क्या है। तो फ्रेंड देखिए मैं यहाँ पे कलश पे लगा दी हूँ दो, और दो यहाँ पे लगा दूँगी।
ये अगरबत्ती खोसने वाला है तो यहाँ पे मैंने लगा दिया। फिर उसके बाद फ्रेंड देखिए यहाँ पे मैं एक दीपक जला रही हूँ क्योंकि वो दीपक हो गया कलश का और ये एक अलग से दीपक रखते हैं, इससे हम आरती भी करेंगे। तो फ्रेंड आपको समझ में आया ये दीपक किस उसमें है? तो फ्रेंड ये है लक्ष्मी जी के चरण, यानी लक्ष्मी जी का पैर है, उसी के ऊपर दीपक बना है। तो इसके पहले दीपक जलाते हैं, दीपक जलाने के बाद फिर इसकी भी पूजा करते हैं। इसमें मैंने लगाया है रोली, यानी चंदन लगाया हुआ, सॉरी मैंने रोली लगाया हुआ। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे घी और गुड़ लगाती हूँ। फिर वैसे भी इसमें भी प्रसाद चढ़ाती हूँ, फूल चढ़ाती हूँ। फिर उसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैं आरती कर रही हूँ, यानी कि उनकी आरती उतार रहे हैं। ये पूजा के पहले की, यानी कथा पढ़ने के पहले का प्रोसेस है। ऐसे हम लोग करते हैं फ्रेंड। फिर उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे किताब उठाया है, इसमें देखो साफ साफ लिखा हुआ बृहस्पति बृहस्पति व्रत की कथा, यानी बृहस्पति भगवान की कथा की बुक है। तो फिर इसको भी देखो हमने फूलों से इसमें मतलब शुद्ध किया किताब को, यानी धुले उस पर जल चढ़ाए। फिर उसके बाद इसमें रोली लगाए हुए हैं। आप इसमें भी घी और गुड़ लगा रहे हैं और प्रसाद जो दाल का प्रसाद है वो भी रख रहे हैं। फिर उसके बाद पैर छू रहे हैं। अब इसकी भी आरती करेंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग पूजा कैसे करते हैं गुरु भगवान की, क्योंकि मैं भी जानना चाहती हूँ कि मैं ऐसे करती हूँ, क्योंकि सबका तरीका अलग-अलग होता है। हाँ यह है ज़रिया सबका एक ही होता है, मगर तरीका अलग-अलग होता है। सब लोग भगवान को प्रसन्न करना चाहते। फिर उसके बाद फ्रेंड देखिए मैं थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर रही हूँ कि कहीं इधर उधर ना हो जाए। और फिर अब मतलब किताब पढ़ने के पहले आचमन करते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे मैं फिर आचमन कर रही हूँ, तीन बार किया जाता है। तो अब मैं यहाँ पे किताब पढ़ना शुरू कर दी हूँ, यानी यहाँ पे मैं कथा पढ़ रही हूँ। तो आप लोग इसकी कथा तो सुने होंगे कि कैसे क्या होता फ्रेंड। इसको सब लोग रख सकते हैं, जिसके बच्चे भी नहीं होते वो भी मान्यता मांगते, जो लोग की नौकरी नहीं लगती वो भी करते हैं, और जो जिनके यहाँ धन भी नहीं होता, यानी धन नहीं रुकता, वो भी करते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड देखिए मैं मतलब किताब पढ़ रही थी और यहाँ पे देखिए मैं किताब ही पढ़ रही हूँ। हाँ, और थोड़ा सा हिल डुल के किताब पढ़ने के टाइम पे थोड़ा हिलने डुलने लगते हैं। तो फ्रेंड देखिए अब मैं फिर अब मेरी किताब पढ़ गई, उसके बाद मैं यहाँ पे पैर छू ली हूँ। अब फ्रेंड यहाँ पे पीछे साइड उसके आरती लिखी हुई हैं और दो दो आरती हैं, एक बृहस्पति भगवान की, एक जगदीश, ओम जय जगदीश करके है। तो फ्रेंड मैं ही मैं वही आरती ही पढ़ रही हूँ। और फ्रेंड आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, नॉलेज मिला होगा कि कैसे गुरु भगवान की पूजा की जाती है। और फ्रेंड आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसे लगा, आप लोग कैसे पूजा करते हैं। और फ्रेंड देखिए यहाँ पे मेरी आरती हो रही है।
मैं खड़े होके ही आरती कर रही हूँ। पहले भी खड़े होके मगर ज़्यादा नहीं झुकी थी, अब मैं पूरा खड़ी होके और झुक के आरती कर रही हूँ। अब आरती कर ली है तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में फिर।